हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने जा रहे हैं React Router helper function in our React application. जी हाँ गाइस, तो मैंने आपको बताया कि हम थ्रू आउट दिस सीरीज ये ऑसम वेबसाइट जो अभी आपको दिखाई दे रहा है इसको क्रिएट करने वाले, आई मीन मज़ा आ जाएगा आपको, ठीक है। मतलब इसके अंदर इतने सारे फंक्शनैलिटी जब आप देखोगे आपको लगेगा वाह यार मज़ा आ गया ना। तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा एंड that is कि हम जो ये डायनेमिक राउट क्रिएट कर रहे हैं, React Router डोम एक टोटली सेपरेट फ्रेमवर्क है जावास्क्रिप्ट का एंड हमें React एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं to create a dynamic routing. अब डायनेमिक राउटिंग बनाने का हम पहले का जो तरीका था वो डिफरेंट था। इफ़ यू रिमेंबर, लाइक मैं आपको बताता हूँ, we have one helper function जिसका नाम है टू क्रिएट अ राउट्स या रूट फ्रॉम आवर एलिमेंट्स, ठीक है। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि कल के दिन मैंने आपको ये तरीका बताया जो कि अभी रिकमेंडेड तरीके हैं, ठीक है। हम इस तरीके से ऑब्जेक्ट के साथ खेल रहे हैं, एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट के साथ with the help of create browser router. दो आज भी हमें क्रिएट ब्राउजर राउटर लगेगा, बट यहाँ पे देख सकते हो कि ये आप खुद यहाँ पे देख लो ना, ये जो पर्टिकुलर कोड है, आ, एक सेकेंड मैं नॉर्मल ही दिखा देता हूँ। एक तरफ तो आपको इतना सारा लिखना पड़ रहा है एंड ये जो कोड आपको टॉप पे दिख रहा है दिस वन, ये वाला, ये हम पहले इस तरीके से लिखा करते थे। इससे पहले के जो वर्जन है React Router के, इवन मेरे जितने भी वीडियोस होंगे आप देखोगे, मैंने मैं कल भी बताया था ना, route and then route and then route लिखते थे, पाथ एंड देन एलिमेंट, दो बोथ आर सेम, लाइक यहाँ पे भी पाथ है, यहाँ पे भी पाथ है, यहाँ पे भी एलिमेंट है, यहाँ पे भी एलिमेंट है, बट यहाँ पे करने के थोड़े से डिफरेंट तरीके थे। एंड एक एक्स्ट्रा चीज़ इन्होंने एड ऑन कर दी, आई मीन एड ऑन कर दिया है, एंड दैट इज अगर आप देखोगे, so now they have something called createRoutesFromElement, this is it. अगर ये एक helper function की आप मदद लेते हो, देन जो ट्रेडिशनल तरीका था, पुराना तरीका जिसमें हम रूट्स क्रिएट करते थे, वो वाला तरीका आप यूज़ कर सकते हो, समझ रहे हो। तो कहने का मतलब एक तरफ पहले तो हम बहुत फ्रीली, बहुत ईजिली, ना तो मुझे ये इस तरीके से कुछ करना पड़ता था, ना कुछ ये लिखना पड़ता था, मैं डायरेक्टली ये लिख सकता था। बट अब हमें एक helper function की नीड है उस तरीके से करने के लिए। सो दैट्स वाई रिकमेंड तरीका तो यही है जो हमने कल के वीडियो में किया था, बट आज मैं आपको बताऊंगा कि पुराने तरीके अगर आपको अच्छा लगता हो, अगर आपने उसमें बहुत सारा काम किए, protected route, dynamic route, nested, children पिल्ड्रन, <laughs> मतलब अगर आपने बहुत कुछ उसमें कर चुका है एंड आपको आइडिया आ गया था कि नहीं यार मेरे को तो ये ईजी लगा था बहुत, ठीक है, आप इसी को ही कंटिन्यू कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कल के वीडियो में मैंने जो रूट बनाया अपना, like we have our home menu, about, contacts and ये जो भी है मूवीज़, ये मैंने आपको कल की वीडियो में बना के दिखाया था। अब उसको सेम मैं आपको जो ओल्ड तरीका है जो इन्होंने बताया है कि आप वर्जन 6.4 में आप वो भी यूज़ कर सकते हो, but we need a helper function जिसका नाम है createRoutesFromElement. एक, एक बार हम देख लेते हैं इसका क्या काम है, है ना। ये बता रहा है ये एक आपका helper function है that creates routes object from the root element, जिसका क्या काम है to create a root object from your root element. इसका काम बस इतना ही है। मोटा मोटी आप ये समझ लीजिए कि हमें अपना जो एप्लीकेशन में रूट का सेटअप करना है उसमें ये हेल्प कर रहा है, दैट्स वाई इसका नाम भी helper function है।
ठीक है, तो देखो मैं चलता हूँ अपने कोड पे, ठीक है। एंड गाइस अगर आपको कल का वीडियो अगर अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि उसी को ही मैं मॉडिफाई करने वाला हूँ। तो ये मेरा कल का कोड है, इसको मैंने कॉपी की है ना, यहाँ पे आके पेस्ट करता हूँ एंड साथ ही साथ मुझे कमेंट भी करना था इसको बाय द वे, ठीक है, मैंने कमेंट कर दिया। अब ये जो कल का जो कोड है मुझे उसको वो ट्रेडिशनल पुराना तरीके में कन्वर्ट करना है कैसे, तो सबसे पहले ये जो आपको एरे दिख रहा है, राइट, अब ये एरे ना पैरे, इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, अब इसको हटाओ, ठीक है। तो एटलीस्ट ये क्रिएट ब्राउजर राउटर तो है ही, इसके अंदर आपको चलना है। Now here we need to use that helper function create routes from children भी है, एलिमेंट्स भी, बट वी नीड एलिमेंट्स वाला। एंड आपको अगेन एक फंक्शन है तो इस तरीके से आपको पास करना है। मैंने एंटर प्रेस कर दी। अब इसके अंदर जो हम पुराना तरीका करते थे बाय डिफ़ॉल्ट आपको एक पेरेंट यहाँ पे लगेगा ही लगेगा। मोस्ट ऑफ द टाइम हम एक ऐप लेआउट, एक, एक लेआउट बनाते हैं जिसमें header and footer always same रहेगा, बीच में आपका आउटलेट बेसिकली आपका जो भी home page, about page, service page, contact page change होता रहता है, बिकॉज हेडर एंड फुटर तो ऑलवेज सेम ही होने वाला है। तो वो ऐप लेआउट मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बट आज हमें उससे मतलब नहीं है। तो मैं फॉर द टाइम बीइंग मैं एक रूट लिख के छोड़ दे रहा हूँ बस। So this is my parent component, क्योंकि एक पेरेंट कंपोनेंट हमें लगती है। अब उसके बाद मैं यहाँ पे जाऊँगा एंड इस तरीके से मैं रूट क्रिएट करूँगा, ठीक है। एंड या दिस इज इट। तो आई गेस इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा या परफेक्ट। सो इसको हमने इंपोर्ट कर ली फ्रॉम आवर, कहाँ गया, या सॉरी ओवर हेयर, इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। And even create routes from element को भी हमने इंपोर्ट किया हुआ है, क्रिएट ब्राउजर राउटर को भी हमने इंपोर्ट की from our actual React router DOM library, ठीक है। तो इस तरीके से देखो, अब ये आपका पहला रूट बनेगा, ठीक है, यहाँ आपका दूसरा, ये आपका तीसरा, आपका चौथा। तो जितने भी रूट से कहने का मतलब है आपका होम पेज का एक रूट, अबाउट का एक रूट। अब ये आपने एक कंपोनेंट तो बना लिया, रूट कंपोनेंट तो इसने हमें चलो दे दिया, ठीक है। Declares an element that should be, ठीक है, जो भी हो ये। बट अब देखो मुझे होम चाहिए, तो होम के लिए हमारे पास पाथ तो है, राइट। तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, पेस्ट। एंड एक चीज़ आप नोटिस करना, जब आप ऑब्जेक्ट के साथ खेलते हो तब हम कॉलन देते हैं, बट जब हम कंपोनेंट्स या JSX के साथ खेलते हैं तब हमें इक्वल टू देना पड़ता है, ठीक है। एंड कभी भी हम कॉमा नहीं देते तो आपको कॉमा भी हटाना पड़ेगा। एंड ऑल राइट, ठीक है। Then we have our home page, तो इसको भी मैं कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। आप देख रहे हो कि लाइक मैं जानबूझ के कॉपी कर रहा हूँ ताकि आपको ये पता चले कि कल की वीडियो में जिस तरीके से हमने किया था और आज जो तरीका मैं अपना रहा हूँ तो दोनों में कितने डिफरेंसेस है एंड कितनी सिमिलैरिटीज़ है। तो सिमिलैरिटीज़ तो है ही, लाइक वहाँ पे भी पाथ, यहाँ पे भी पाथ, वहाँ पे भी एलिमेंट, यहाँ पे भी एलिमेंट, इट जस्ट वहाँ पे ऑब्जेक्ट था, यहाँ पे लाइक आपको उसको एज ए JSX की तरह ट्रीट करना है। एंड uh, दूसरा एक और चीज़ की मैं अभी JSX के अंदर या बेसिकली कंपोनेंट के अंदर जो प्रॉप्स मैं पास कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टली कंपोनेंट इस तरीके से पास नहीं कर सकता। एक कंपोनेंट के अंदर दूसरा कंपोनेंट में कैसे पास कर दूँ, तो आपको इसको पास करना पड़ेगा by using this curly braces, ठीक है।
This is it. तो यही तरीका अपनाना था, इसी को ही मैं कॉपी कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने जस्ट चेंज कर दिया, बचा है एक, इसी को ही कॉपी करता हूँ, paste, and let's go with our movie, and यहाँ पे let's go with our movie, simple right, and control and then क्या बोलते हैं, अप एरो फंक्शन मैंने प्रेस की तो ऊपर चला गया। This is it. तो अब it's totally up to you कि कल के दिन मैंने ये जो कोड लिखा अपने रूट को सेटअप करने के लिए, ये आपको ज़्यादा पसंद आता है या ये वाला पर्टिकुलर पार्ट आपको ज़्यादा पसंद आता है। बाकी तो कोई नहीं, राउटर को हमने पास कर दी, राउटर प्रोवाइडर में मैंने उसको एज अ वैल्यू पास कर दी एंड हमारे React एप्लीकेशन को मिल ही रहा है, बस इतना ही है। कंट्रोल एस सेव करूँगा। नाउ अभी जो हमने कोड लिखा ये भी टोटली फाइन है, है ना। मैं जूम कर देता हूँ, here we have a movie, home पे तो होम आ जाएगा, अबाउट पे आपका अबाउट आ जाएगा, कॉन्टैक्ट पे आपका कॉन्टैक्ट आ जाएगा, एंड मूवी पे मूवी तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था। सो या दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड एक और चीज़ है, अगर आप इसको React फ्रेगमेंट भी रख देते without using that route component, है ना, अगर आप ये भी करते तो भी आपका ये काम करता है, देख रहे हो, ये भी आपका काम करता है। But most of the time हम गाइस यहाँ पे इस तरीके से राउट रखते हैं, है ना, यहाँ पे एक लेआउट, ऐप लेआउट पास करते हैं। जो चीज़ें हैं मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा, बट यस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड एक नॉर्मल React का स्टैटिक वेबसाइट जो होता है ना, उसको अगर आपको क्रिएट करना है तो this is more than enough, खत्म, इतना ही रहता है उसमें। अब बस आपको हेडर में जाके आपका नेविगेशन बार क्रिएट करना पड़ता है। नेविगेशन बार से मेरा कहने का मतलब है ये पर्टिकुलर पोर्शन जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये वाला पार्ट, ये जो दिख रहा है ये, ये तो ऑब्वियसली आपका हेडर है ना, ये समझ रहे हो। एंड सेकंड यही ब्यूटी है कि जब भी हम इस पर क्लिक करते पेज कभी रिफ्रेश नहीं होता है। React एप्लीकेशन का ये भी एक ऑसम फायदा है, ठीक है। या बट uh, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आएगा guys. Let me know in the comment section कि कल का जो हमने तरीका अपनाया था by using array of an object वाला, वो आपको ज़्यादा पसंद आया या ये वाला तरीका जिसमें हमें एक हेल्पर फंक्शन की नीड है। एंड देन जो ओल्ड तरीका था, देखो यहाँ पे जो मैं बता रहा था जैसे हम पहले करते थे वैसे हम वापस फिर से कर सकते हैं। तो आ, इसको गाइस आप ओल्ड, इसको आप न्यू वे, ओल्ड या न्यू, आप इस तरीके से कमेंट करके बताइए। लेट्स सी किसको कितना ज़्यादा पसंद आता है। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन कुछ ना कुछ कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लग रहा है या अगर आप इसमें कुछ और एक्स्ट्रा चाहते हो। एंड जरूर दोस्तों को शेयर कीजिएगा। एंड गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। Next target is seven lakh subscriber. And right side में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, प्लीज़ क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड आगे और भी ऑसम वीडियोस आने वाला, मज़ा आ जाएगा गाइस सच में। ऑलराइट गाइस, तो मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.